जाहिएं दुस्तों यूबे सिंदी में आप सभी का बहुत-बहुत सागत है और अभी आप दुरू का लेक्चर थर्ड स्टार्ट करेंगे देखे कुछ प्रॉब्लम से स्टार्ट करते हैं कुछ लोगों को नोट्स बनाने प्रॉब्लम आ रही थी तो इसी लिए मैंने करता दीजेगा आप लोगों को अगर ऐसा लग रहा है तो मैं आज कोशिश करूँगा हिंदी इंग्लिश दोनों जिससे क्या था कि कविगार बोलते बोलते ना देखे एक चीज़ समझेगा जियोग्राफी इकोनॉमिक्स यह दोनों टेक्निकल सब्जेक्ट है आपके यू नागरी में आप इंग्लिश कीवर्ड यूज़ गरें सब्ज़ आपको लिखना है मालो समवहनी धाराएं तो कई पर समवहनी धाराएं नहीं याद आएगी आपके पड़ते समय लिखे तो वेल और गुड लेकिन कन्वेक्शनल करेंट भी आप लिख सकते हैं कन्वेक्शन करेंट ऐसे देवनागरी में कन्वेक्शनल करेंट भी लिख सकते हैं तो यह नहीं सुचना ही सतर मेरी हिंदी बहुत खराब है या मेरी इंग्लिश बहुत खराब है मैं समझ रहा हूं तमझने पर फोकस करना है ना की हिंदी इंग्लिश पर पहली बात दुसरे आद कुछ कुछ लोग ने नोट्स बहुत शांदार भेज़े थे कुछ लोग ने आंसर भी बेज़ा था मैं सबकी तो यहां पर गॉंपी नहीं शो कर सकता अब यह सी बात है लेकिन एक चीज समझना जिसे बस ओवराल बता दे रहा हूं इसलिए मैंने पहली क्लास में खूब टाइम दि ठीक है तो प्रिशराइज एकदम नहीं करेंगे अभी आपकी क्लास थोड़ी सोई स्पीड में चलेगी लेकिन एक बार आप आपको यह लगे कि हांसर अब हम तयार है पूरी तरह से लड़ाई करने ले तो क्लासेश डेली चलेंगी ठीक है डेली क्लासेश चलेंगी क्योंक ठीक है दिसंबर जन्वरी फर्वरी मालो अभी तीन महीने अपने पास हैं दिसंबर जन्वरी फर्वरी तो तीन महीने में अपने को ठीक है तीन महीने में अपने को 120 क्लासेश करनी है तो 120 का मालो 70% ही माल लिजे 70% माल लिए 30% चली आप प्री के बाद भी कर सकते हैं लेकि तो यह मत पुछेगा कि नहीं सर हमेशा ऐसे slow नहीं चलेगा तो पहले दिन आपको यह समझने के लिए कि सर मैं यह diagram बनाऊ हो मैं वो diagram अगर पहले दिन मैं 10 question मालो पढ़ा देता या 5 question पढ़ा देता तो आपको लगता कि क्या हो रहा है उपर से जा रहा है तो आप इस चीच क आपको लगेगा नहीं सर अब हमको समझ में आ गया है तो आपका काम आगे बढ़ जाएगा अभी समझ में नहीं आए था अगल की क्लास में क्यों कि क्लास समझ में आई थी concept आप लोगा इदम clear था ठीक है लेकिन problem क्या हूई थी अभी भी नहीं समझ में आ रहा है क्यों मैंने क्लास में कमसम दस बार बोला था कि भाया जब इसका आंसर लिखोगे महादीपी विस्थापन के सिध्धान और प्रमाड तो आप maps बनाओगे एक दो मुझे आंसर मिला content बहुत अच्छा था तो maps नहीं बनाए थे जब मैं यहाँ पर तीन चार बार बोलाओं कि ये गोला बनाना है दिखाना है कि पैंजिया से लेकर कैसे वर्तमान प्रायदीप पहुंचा और बहुत नहीं बना पार है तो ऐसे बना दो वर्तमान प्रायदीप ये क्या समस्चे जा रहा है भाई ऐसे बनाने में ये भी मैप बनता है वेलन गुड मैप है एक्जाम में बस एक्जामनर को समझाना होता है वापे आर्ट का कॉंपटिशन आपका नहीं है मैपिंग का कॉंपटिशन एक्जाम नहीं है एक्जाम आपके जन्दल नौलेज़ की चेकिंग है और जंदल लॉलिज चीज़े की में ये भी आराम से आप ये फील आ रही है कि साउत अमेरिका वरतमानी स्थित्याब दिखा रहे है एकदम समस्चा नहीं इस बात पर एकदम मत परशानी है कि बहुत सुन्दर नहीं मैप बनेगा चाइब अमेरिका का एकट दिखना चाहिए फ्लोरिडा का कट नहीं दिखेंगा अंदर पेज में मैक्सणीमम एक पेज में आपका एक से दो टापिक हो जाए कोशिश्य करना है एक पेज में एक से दोटापिक हो ज़ाए जितने छोटे रहें थ्रणा छोटा लिखे फोकश करिए डाइग्राम पे मुझे यह लिखना था प्रमाणों की वेचना कीजिए तो आप क्या करिए आप इसको पूरा लिखने की जरूरत नहीं भाई याद रहेगा एकदाम में वह जाद जरूरत तो कई लोग ने पूरा प्राग्राफ प्राग्राफ नोट दो नहीं आप क्या करिए एक वर्ड मैप बनाए यह वाला दि डिडिंग डालो देखो नोट ऐसे बनते हैं शौर्ट नोट बनाने हमको नकी हमको जो एक्जाम में नोट नहीं लिखके आना है इकदाम में जो समझ है समझदारी है वो डिपेंडस उन कोउश्चन इसलिए पहले दिन मैं नज दस कोश्चन एग इन चीज़ को दस तरीके स होंगे प्रमाड यहां पर लिखना है प्रमाड और यहां पर ऐसे दिखाना है जिक्सॉफिट ठीक है यह मैच करना है अब यह तो आपको याद ही रहेगा क्यार यह अमेरिका और अफ्रिका जिक्सॉफिट में है यह यह दिखाना ऐसा यह दिखाना ऐसा यह दिखाना ऐसा यह तो आप करी लोगे न वह एक्जाम में इसको पूछेगा तो explain कर लोगे तो notes explanation नहीं होता है जो आप यह मत सोचना कभी भी देखो notes बनाते समय एक चीज़ अगर ध्यान में रखोगे कभी भी यह मत सोचना कि जो हमने लिखा है notes में वह exam में लिख देंगे notes बनाने के हमारी आदी problem तब होती है जब हम काका वीडियो देखते हैं और काका वीडियो में यह समझा जाता है कि जो यहाँ पर आया वही exact exam में आ जाएगा तो तुम फोड़ के चले आओगे लिकिर इस बाद तो आपको समझना पड़ेगा कि हमें notes exam में UPSC में UPSC में आपका सीधा सीधा आपने जो question answer किया वो नहीं आएगा हो सकता है UPSC समझेगा हो सकता है आज हम लोग करेंगे भी हो सकता है UPSC मादवीपी विस्तापन सिधान और plate प्लेट टेक्टोनिक को एक साथ पूच दे पूच दे दोनों में अंतर क्या है एक साथ पूच दे पूच दोनों में अंतर क्या है ये UPSC question पूच दे तो आप क्या करी आप समझदारी जो है वो notes में लिखिए points और practice तो घर पे करी रहे Drew batch में आपके question और answer की practice तो हम करवा ही रहे आप भी discussion करी रहे लेकिन notes आपके ये नहीं होने चाहिए भाई notes ये नहीं हो चाहिए notes ऐसे नहीं बनाई कि 450 question के लिए 500 पनने के notes बन गए और एक अलग से आपके उपर burden क्रियो ठीक है नहीं कि धुरू बैचे आपका burden खतम करने के लिए न कि burden बढ़ाने के लिए दो चीजों में difference समझेगा ठीक है इस basis पर notes बनेंगे ठीक है तो बस प्रमाण बनाने है तो प्रमाण में एक map वहीं पर सारे प्रमाण notes डाउन करने न कि उसको explain करने लगना है नहीं examples map, map examples यहीं आपके notes में बनेंगे तो आपका notes example maps, example diagrams, points diagram, points diagram, headings diagram, headings, subheadings केवल यही notes होगा उसका explanation आपका notes नहीं होगा ठीक है तो यह मामला clear तो दो-चार लोग बना के बेज़ेगा मैं overall देखूंगा अब सुनिए, message बेज़के यह मत कसम खाये यह नहीं, सर तुरंट देखके बताईए मैं भी थोड़ा west चलता हूं कभी बार लेकिन अगली class में वो discussion जैसे आप जो professor सर को message बेज़ेंगे या discussion group पे जो आप लोग upload करेंगे सर यह मेंने notes हैं, तो अगली class जब होगी, तो मैं क्या करूँगा आपको वो well and good देखके proper बता दूँगा कि हाँ यह चीज़ सही है, यह चीज़ नहीं सही है तो ऐसे हम लोग यह हमारा communication का माध्यम होगा और अगर मिरे पास समय रहा, तो मैं ऐसा कसम नहीं कहा हूँ, तुरंद भी reply महाँ पे मिल लेगा ठीक है, तो हम लोग आज आगे बढ़ते है हमारा second question है, वो है plate weaver thanic, तो दो important होते है ठीक है, जैसे एक, अब ये एक question, आप इस question को देखेंगे, जो मैंने कहा कि UPSC ऐसा question बना सकता है, UPSC पास बहुत dimension है, समझना, UPSC ये भी question बना सकता है कि महाद्यूपी विस्थापल सिधान से आप क्या समझते हैं, इसके समर्थन में विगनर ने, कौन से जलवायविक जलवायविक प्रमाण दिये थे, यानी climate कौन से दिये थे आप क्या बताएंगे climate में, वही सब हिमालियन टिल यानि पहले एक जगह थी, हिमालियन टिल, तब सारा आपको आंसर लिखने का भी मोका नहीं है थे यह वन अस्पतियां एक जैसी है यानि एक समान मौसम रहा होगा तो सारा आपके ऐसा यह भी नहीं हो सेता है यह पूदे की बटनिकल इविडेंस बताओ या पूदे जियोलोजिकल इविडेंस बताओ तो एफिनिटी जियोलोजिकल मतलब भू वैग्यानिक प्रमान दीजे आपको वो लिखना है तो प्रशन तो अलग-अलग तरीके से एक ही चीज के 500 कोश्चन की रेट कर सकती UPSC भाई धुरू बैच एक मात एक ही कोश्चन पर खतम हो सकता है लेकिन हम एक टापिक पढ़ रहे हैं ऐसा कोश्चर आंसर हमार टार्गेट काया समझना दो चीजों में दम डिफरेंस है कभी ये गलत मत लेना कि एक्जाम में कोश्चन डाइरेट धुरू बैच का आएगा नहीं ये एक दम नहीं आएगा तो उसमें मेरा कोई दोश नहीं होगा या मेरा कोई उपकार नहीं होगा तुक्के से आ सकता है लेकिन कंटेंट यही आएगा इसी को आगे पीछे करके लिखना और वही यहाँ पर हमनों डिस्क्रिशन कर रहे है कि कोश्चन ऐसे पूछेगा तो ये एक दो एक्जाम पर से हम लोग ऐसे ही बात करेंगे ठीक है तो कंटेंट से आपका सेलेबस कंप्लीट होगा और इंडारेक्ट आया नहीं आया इसमें कोई जिम्मेदारी नहीं है ठीक है ये बात समझेगा तो एक कोश्चन ये पूछ सकता है महादवीपी विस्थापन सिधान्त के पक्ष में दिये जाने वले तरकों की विवेचना कीजिए या प्लेट विवर्तिनिक सिधान्त से किस प पड़ लिया था प्लेट टेक्टनॉनिक से एक इस तरह से भिन्न है प्लेट टेक्टनिक ये किस तरह से भिन्न है इसको हम लोग देखेंगे तो आप अगर देखेंगे इस दिखाना चाहता हूँ देखूं यहां पर मिलेगा हाँ नेश्टन जिवर्फिक्स में था प्लेट टेक्टनिक थोरी क्या है बस शॉट में आपका रिविजन कराऊंगा फिर आगे बढ़ूँगा ये प्रित्वी है महादवीपी विस्थापन सिद्धानते क्या का महादवीप चल रहे है महादवीप या नहीं कॉंटिनेंटल चल रहे हैं ये इन्होंने बोला ठीक इक रिज का यानि मद्ध अट्लांटिक या मद्ध महस्तागरी कटक का इग्जर्ट समझाने पाए बहुत सरी चीज़ों का एक्स्प्लेइन नहीं कर पाए कि क्यों कार्बोनीफेरस में ही चला बहुत सारे थियोरी नहीं समझा पाए उसके जवाब में एक सिधान बना प्ल प्रित्विय गुल की यह कई चोटी बड़ी प्लेटों में भी भगते हैं बहुत सारी चोटी बड़ी प्लेटों में यह क्या है डिवाइड है यह मारी प्रित्विय है अब इसमें क्या होता है इसमें अंदर बहुत सारी रियक्शन होता है मैटल में और यहां पर उर्जा क का प्रवा होता है उर्जा का प्रवा होता है कन्वेक्शनल करेंट बनती है तमवनी धाराएं अंदर भी बनती है क्यों मैंने इजांपल देता बर्तन बर्तन में पानी गर्म आते हैं तो पानी क्या होता है नीचे का गर्म पानी उपर जाता उपर का थंडा पानी नीचे जात जोटा है इसी तरह से चुकी यहां पर सक् pó a tc जा दे है तो यहां पर भी क्या होता है क्या को फिक है यहांग को डाइनमिसम प्रतान करती ही ठीक है और इस वज़े इस सियाल सीमा पर नहीं तैर रहा है सियाल सीमा पर यानि सिलिकॉन और अलमुलियम की लेयर जो लेयर है वो सीमा यानि सिलिकॉन और मेंगनिशियम पर नहीं तैर रही है प्लेट टेक्टॉनिक ने बोला कि इस्थल मंडल यानि लिथोई स्फियर इस्थल मंडल दुर्बलता मंडल पर दुर्बलता मंडल पर तहर रहा है तो प्लेट टेक्टॉनिक से नात्री ये बात बताई और इस्थल मंडल क्या है यानि जो लिथो इस तरह बहुत सारी प्लेट में विभाजित है और plate boundaries पर interaction होता है यानि plate प्लेटों की जो सीमाएं है वहाँ पर क्या होता है विबिन प्लेटे अंतर संबंदित होती है आपस में जुडाव रखती है इस वज़े से इस्तलाकरतियां बनती है ये बात plate tectonic theory ने बताई तो इसमें आपको कुछ plates का example ध्यान में रखना है अगर exam में question आता है तो आप ये plates कुछ बना सकते हो जैसे बड़ी plate हैं तो खास तोर पे ध्यान रख लेजे बड़ी plate है कौन कौन सी है जैसे आप देखो जो महादीप है जैसे North American plate, North America महादीप है South American plate, South America महादीप है African plate, Africa महादीप है Eurasian plate, Asia और Europe दो महादीप है ठीक है यह हो गया यह चार हो गया फिर आप देखोगे यहाँ पर है Pacific plate, 5 Pacific plate, Australian plate, 6 और Indian plate, 7 तो यह साथ आपको दिखेंगी plates ठीक है यह साथ आपको plates दिखेंगी बड़ी-बड़ी, जो बड़ी plate है इसके अलाव आपको कुछ छोटी-छोटी plate हैं भी दिखेंगी छोटी-छोटी plate है जैसे नजगा, Caribbean plate देख रहो यहाँ पर Caribbean plate है यह यह है Caribbean plate जैसे आप इसको समझेए यह हमारा South America है यह है नजगा plate, South America के प्रुसान्त वासागर में यानि Pacific Ocean में नजगा plate है, छोटी plate और नजगा और South America के ऊपर है Caribbean plate, जहाँ पर Caribbean island है वहाँ पर Caribbean plate है तो दो-तीन छोटी-छोटी plate है, जैसे Arabian plate, यह जो Arabian Peninsula है क्या Arabian plate है तो दो-तीन छोटी-छोटी plate भी दिमांग में रखेगा, तो वो example लिख दीजेगा ठीक है, तो plate tectonics में आपको यह बात समझ में आगएगी, अब यहाँ पर देखिए इसकों लोगे पर पढ़ लेते हैं, शौट में, फिर आगे बढ़ते है तो आपर क्या लिखा है plate भी अर्थिक सिध्धान्त, ठीक है तो plate भी अर्थिक सिध्धान्त, महादीपी विस्थापन का आधनिक अधितन है, मतलब क्या है modern update है, ठीक है तो यह क्या है, यह continental, this theory का modern update है, यह बात दिमांग में समझेगा ठीक है, यह बात समझेगा चुकि, वेगनर ने बहुत सारे answer नहीं दे पाए थे बहुत सारे answer वेगनर नहीं दे पाया था मैंने आपको पहले बताया वेगनर बहुत सारे answer नहीं दे पाया तो जो आलोच ना जिश्धे हम वेगनर का criticism करते है तो Plate Tectonic सिदांस ने इस बात को समझाने का प्रयास किया इस ने बताया कि Plates क्या होती है इससे है पहले तो समझा है Plates क्या होती है तो कह़रा है Sthal Mandal Sthal Mandalamat特 Vul pendant चोटी बड़ी प्लेटों में विभाजित है जो प्लेटे होती हैं- इनकी खास बात यह होती है ये अपनी सीमाओ पर सीमाओ पर तो reaction करते हैं लेकिर अपने आप में as a plate जो आंतरिक भागे इनका वह इस्थिर है, वह stable है तो stable आंतरिक भागे inner part stable है और outer part reaction कर रहा है दूसरी प्लेटों से ये बात इन्होंने कही गई तो क्या है पृत्वी के mental के उपर चटानी आंतरिक परत पर तेहरता रहता है, तो ये बात हो कि ये क्या गरा फ्लोट कर रहा है, इस्थल मंडर दूलबलता मंडर पर तेहरा है ये बात यहां पर बताई ठीक है, क्यारा पृत्वी की थोस बाहरी परत, जिसमें क्रष्ट और उपरी मेंटल का आता है, इसको लिथो इसफियर यानि इस्थल मंडल कहते है ठीक है, मैंने बगा कि जो उपरी पर रहते हैं, जिसमें क्रष्ट है पृत्वी का जो क्रष्ट है और मेंटल है, मालने ये मेंटल है पृत्वी का तो मेंटल का उपरी पोर्शन और crushed ये मिला के होता है लीथो इस्फियर इस थल मंडल इसको बोलते है ठीक है जो कि ठोस है और इसके अंदर क्या है इसके अंदर एस्थेनो इस्फियर यानि दुरबलता मंडल होता है दुरबलता मंडल क्या होता है गली तवस्था में होता है जिससे लीथो इस्फियर दुरबल अब आता है जो हमारा second part लिखना है क्या लिखना है प्लेट विवर्तनिक सिधान से किस प्रकार भीनना है यह आपका second part है तो प्लेट विवर्तनिक सिधान समझ में आ गया किस प्रकार भीनना है तो क्या बताओगे एक table बनाओगे shot में एक टेबल बनाओगे यही यही टेबल है आप क्या कहोगे यहां पर दिखोगे प्लेट विवर्तनिक या फिर ऐसे लिख देना क्योंकि पहले विग्णर ने दिया था आप लिए महादवीपी विस्थापन देखो यही आंसर होगा प्रस्ट की डिमांड क्या है यह तो हमारे इस बैच का सबसे मत पूर्ण है तो यह हम लोग काम करते ही रहेंगे और आज हम लोग कोशिश करेंगे एटलिस चार ते पांच कोशन आज करें यहां पर पर मैं रहेंगे अब देखें यहां पर तो महादवीपी विस्थापन सिध्धान के पक्ष में दिया रहें तरकों की व्याचना के लिए पहला पाट है तो पहला पाट आप क्या लिखोगे कि इंट्रोड़क्शन बताओगे ना महादवीपी विस्थापन सिध्धान सिध्धान सिध्र दाओगे प्रिस्वी पर इस लाकरती को समझने के लिए या प्रिस्वी की वर्तमान सिध्धी को समझने के लिए वेगनर द्वारा वही बात सिध्र बताओगे जो और जारीबल के मादर से बताया कि महादीप किसक रहे हैं महादीप किसक रहे हैं यह आपने बताया और इसके पक्ष में निम्न प्रमार दिये और इसके पक्ष में निम्न प्रमार दिये यहाँ पर प्रमार बता दोगे अब यहां पे प्रमाण बताना है चुकि long question है यहां पे प्रमाण एक map बनाईए और सीधा इसी में प्रमाण बता दीजे कि यह प्रमाण दिया पहला जिक सॉफिट और यहां पर वो लिखेगा कि महादुरीपिय विस्थापन के पक्ष में प्रमाण प्रमाण बताने के लिए क्या करोगे? सीधा एट हो, ये वाला मैप बनाना वर्ड मैप बनाना ठीक है और वर्ड मैप बनाने की प्रेकृस कर लो देखो मैप से न GOODSoPotereese वनस्पती वनस्पतीक प्रमाण यहाँ पर दिखा दिना थिसको दिखा दिना ऐसे डॉट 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 ड गोड गोल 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 यहाँ पर दिखा देना स्काशर चिया मैप में उसके बारे बारे में लिग दिया और फिर यहाँ पर मैप। का नाम कर दिया प्रमुख प्रमाण ठीक है तो ये तरीका होगा अंसर डिखेंगे जितने शब्दों का कम यूज करेंगे जितना डाइग्राम लिखेंगे एक्जाम में उतना आपको जेग्राफी में नंबर मिलने वाला है अपनी बात को रिपर्जेंटेशन बहुत अच्छे तरीके से करिए अब बोला है महादीपी विस्थापन और महादीपी प्लेट टेक्टोनिक ठीरी में यहां पर क्या बताएंगे यहां पर बताएंगे इस्थल मंडल दुरबलता मंडल पर तेर रहा है ठीक है पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट बल जारी बल और पोलर फ्लूइंग फोर्स के कारण ऐसा होता है यानि आप ऐसे कर से तो यह हडिंग दा से तो गतिशीलता बल गतिशीलता बल आपने बता दिया जारी एवं वो यहाँ पर क्या लिखा समवहनी इधहराएं ग्विक्षनल करेंट जो मैंटल में उतपन होती है यहाँ ने बताया ठीक है यहाँ आपने बताया ठीक है आप बता सकते हैं कि मढ्ध अटलांटिक कटक अट्लांटिक कटक उत्तर उत्तरी अमेरिका का ही या अमेरिका महादीब का ही भाग है जो धस गया था यही तो बोला था ऐसे से वेस्टरन गतिशीलता किया और यह धस गया यहाँ पर लिखे प्लेटों के अफसारी गति से महासागरिय कटक का निर्माण होता है यानि महासागरिय कटक का ओशियानिक रिज का निर्माण होता है प्लेटों के अफसारी यानि डाइवर्जेंस मोशन से यह आपने बता दिया ठीक है चो था परवतों के निर्माण के लि के टकराने से परवतों का निर्मान होता है अपने बताया प्र आप क्या बताओगे यहां पर तो चार-पॉंच बटाए आपने फिर कंक्रूजन दे दिया, कंक्रूजन क्या दे दोगे, कंक्रूजन दे दोगे, कि भईया, इस पश्ट है कि वर्तमान में प्लेट विवर्तनिक सिध्धान्त को सरवाधिक महत्तप्राप्त है, प्रित्वी के इस लाक्रती समझाने के लिए प्लेट टेक्टोनिक थियोरी को most importance प्रदान की गई है, लेकिन यह ध्यान रखना होगा, महादीपी और विस्थापन सिध्धान्त ने ही इसकी शुरुवाद की थी, या इसकी प्रस्तावना, इसकी भूमी का महादीपी विस्थापन सिध्धान्त ने ही बनाई थी, या फि प्लेट टेक्टोनिक थियोरी, प्लेट टेक्टोनिक थियोरी की भूमी का महादीपी विस्थापन सिध्धान्त ने ही मिलती है, ठीक है, तो इसकी जो प्रस्तावना है, जो आप कैसे तो इसका जो बेस है, इसने किसने बनाया, तो दोनों को आपने जोड के क्या गया, conclusion ले ठीक है, content आपको मिली जाएगा, content आपको मिल भी क्या होगा पहले दिन का, अब हम लोग start करते हैं, दूसरे questions पे, ठीक है, तो यह देखो, यह जब, अगर मालो अलग से question आता है, plate टेक्टोनिक थियोरी पे अलग से question आता है, तो आपको यह वाला plates बनाना पड़ेगा, तो जो exam में दिया, मलब जो किताबों में दिया एक दम वही बना नहीं, यहाँ पर इसको गर दीजा, Australian plate, इसको गर दीजा, Eurasian plate, इसको गर दीजा, Indian plate, घेर दीजे, सिंपल सा, African plate, South American plate, American plate, Pacific Ocean plate, हो गया, चोटा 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 है, यहाँ दिखा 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 दिखा, यहाँ Caribbean, यहाँ पे, Arabian Peninsula में, Arabian plate, Philippines के पास, फिलिपीनियन plate, एक दो चोटे चोटे प्लेट दिखा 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 दिखे, और दिखा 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 दिखे, प्रमुख प्लेटे, बस, ऐसे दिखा दिखा दिखे, काम खतम, यह diagram आपका होना चाहिए, और यह diagram बनाने में कितना से प्लेट लगा, तीस सेकंड देखों, इक वार कितना समय लगाओगा, diagram बनाने में, ठीक है, यह आपका प्रोच होगा, answer writing का, यह आपका प्रोच होगा, exambo, question, attempt करने का अब हम लोग आते हैं दूसरे question ठीक है अब ये question है अगला अगला हमारा question है स्थागरीय अधा इस थल के विस्तार की प्रक्रिया की व्याख्या कीजिए अभी बस दो एक question ये last करेंगे उसका तीनों को merge कराके एक question कर लेंगे ठीक है तो ये इसका last करेंगे फिर तीनों को merge कर आके question कर लेंगे उसके आथ कुछ-कुछ इस ख्लाकृतियों पर question देखेंगे जिसे हिमालियन जैसे मैदान उत्री भारत के तो जो important है क्योंकि देखो अब यहां पर हो जाता है स्तागरी अधास्तल के विस्तार की प्रक्रिया की व्याख्या केजिए साथ इसका समर्थन करने अले विभिन प्रमाणों पर भी चर्चा कीजिए तो कह रहा है explain the process of sea floor spreading also discuss the various evidence that supports it ठीक है तो बस यह भी direct question है इस question के कितने पाट हुए तो पहला पाट हुआ introduction दूसरा पाट हुआ main body यहां पर लिख भी रहे हैं हम लोग हमने यहां पर द्रिश्टिकोंड दे दिया है जो solve करने की approach है वह यहां पर लिखी हुई है लेकिन समझना बात यह कि यहां पर जो आपको content दिया वह 2000 रहा कि अमने बहुत काटा है हमने बहुत छाट छाट के इसको draw किया है न जो material market level है वो इससे दुगने दुगने है उसमें से cut cut करके cut paste करके cut paste करके बनाया है फिर भी यह जादे है एक्जाम में इतना फिर 150 शब्द आप count करो एक बार एक बार count कर लेता हूं फिर दिखाता हूं अभी जितना content है कितना है 3, 6, 7, 3, 10, 4, 14, 14 एक लाइन है मालो तो 1, 2, 3, 5, 5, 10, 4, 14, यहाँ पर मालो 6, 20 यह तो मालो 20 और 5, 25 और मालो 2, 3 कई छूट गई होगे जैसे यह सब यह सब छूट गया है तो लगबग 30, 30 लाइन में है ठीक है 30 लाइन में है तो 14 गुणे 30 यह नहीं लगबग 420 शब्द आपका यह है तो 400 शब्द भी है लेकिन आपको लिखना है देड़ी 100 शब्द में तो कैसे शब्दों आप बचाएंगे वो बात यहाँ पर हम लोग फोकस कर रहे है यह कभी content बहुत precise है जो आपको मिलना है ठीक है अच्छा और मैं geomorphology में जितने question पढ़ाऊंगा तो ठीक ठाक पढ़ाऊंगा कम नहीं पढ़ाऊंगा फिर भी extra कुछ questions यहाँ पे आपको दे दी जाएंगे लाइन से सारा चीज़ नहीं discussion करूँगा तो कुछ questions जैसे मैं यह question discussion करूँगा यह वाला पृतिक आंतरी सरचना यह important है ठीक है बहुत ही जो important बहुत है मैं discussion करूँगा बाकि अब जैसे जो आला मुखी प्रकार जब जो आला मुखी आगा तो यह पढ़ेंगे यह भी जोग्राफी है यह topic अपने आप में इसमें प्राक्टिक संसाधनों का वित्रण इससे ही तो प्रभाविट है सिंपासिवाद है देखिए समझेगा भूकप सुनामी चक्रवात जाला मुखी यह भी तो भाई भूतिक बूगल के मुख विशेस ताई है तो यह connected रहेंगी य एकदम सर पाइफर्केट करके पढ़ा देंगे यह संभव नहीं है एकदम पाइफर्केट करने पाएगा लेकिन हाँ जितना हो पाएगा उतना खोशिश करेंगे तो हर प्वाइंट टच जरूर करेंगे आपको प्रापर दिखाँगा कि देखो अब यह भूकंप है तो समझा के भारत में चकरवात क्यों आ रहे हैं और पेपरतीन से आप़ा प्रबंदन से जोड़ देंगे कि चक्रवात management के लिए क्या किया जा रहा है एंडिय में क्या कर रही है है यह सब कर देंगे ठीक है स्टार्ट करते हैं ठीक है तो यहां पर देखे सागरी अधा इस थलका विस्तार यानि सी फ्लोर इस्प्रेडिंग बिसिकली अगर आप यह डाइगराम देखें ठीक है यह जादे अच्छा डाइगराम ठीक है दोनों जगासे में तो देखें यह हमारा यह लिथो इस्पियर ठीक है लिथो इस्पियर है अब यहां पर यह बिसिकली हैरी हैस महोदे ने देखा जो हैरी हैस थे इन्हों ने कहा कि देखो क्या है यह एक ओशियन फ्लोर है ओशियन फ्लोर है समुद्र समुद्र का तल है ओशियन फ्लोर है यह ओशियन फ्लोर है यह यह ऐसे अब सारी गत तो यहां से magma निकल रहा है अब magma निकलेगा तो ये वाली जो crust बनेगी ये नवीन crust बनेगी new crust चाब और ये निकल रहा है तो दूसरी और दूसरी plate जो महादीपिय प्लेट है जो महादीपिय आनि continental plate है तो ये ओशियानिक फ्लोर हुआ ओशियानिक फ्लेट जो continental plate है आनि continental ज जाके, अब जब अंदर घुस रहा है, तो यहाँ पर यह विनाश कारी सीमा है, तो उसने का यह विनाश कारी सीमा है, यहाँ पर प्लेट का निर्माड हो रहा है, ठीक है, प्लेट का निर्माड हो रहा है, इस साइड में विनाश हो रहा है, जो कॉंटिनेंटल साइड है, वहा कांटी कोशें तब बढ़ना चाहिए न फैल रहा है तो बहुत जादे बढ़ना चाहिए भाई कोई चीज फैल रही है तो ऐसे से बढ़ेगी न यहां पर थी मैंने फैलाया फैलाया बढ़ेगी करा लेकिन जितना बन रही है न यहां पर जितना नई चीज बन रही है उतना ही कि याँ पह अंदर धंसते जा रहा Як nuanced ay are । बांद्री से यह दिन्मेरा । आए değil decode कि कुछ सेंटीमेटर टना है। में अभी इन अफरीका में देखोan कि बहुत दिनेों से सूस्त आफ्रीका में देखोगे मैं आपको दिहाता हो इस्ट अफ्रीकन रीफ्त है इतो ह neutr準備 दिख रही है कि इत डिकतना कटा हुआ है रिफ्ट वैली तो यह क्या दिख रहा है कि अफ्रीक है यह फैल रहा है जो इस्ट साइडल न आ फ्रीका कहा अफ्रीका अफ्रीका किए कट के अलग हो रहा हुए धीरे-धीरे पाउस लोग पेस्में हो रहा है पिछले कुछ तालों से इसकी गतिय रुक गई है रुक सिगा ये डेको ये जुआ है ये फॉरा कट डेजन प्रकट के अलग हो रहा है ये पुरा ये पुर पर जो रीजन इस अफ्रिगान दिस्टम यह पाइब है यह प्रफ्रिकेंट सेटम यह यह क्या रहा है देख रहे हो यह फैल रहा है यह दोनों साइड में दिखा रहा है न दिरुगोड़ दिखाव प्रफर तब समझेगा कि शीफ्लोद इस प्रेडिंग क्यों बहुत मचाव शिद्धान थ ये जो प्लेट है न इस बाव प्लेट ये घड़ा होते समुद्र का फानि भड़ते जागा और समुद्र बन जागा नया समुद्र नीव ओशियन फार्मेशन तोे बीन ये परशना जाए कि episodes है तो ये भी बता दोगे कि प्लेटे फैल रही है और जब फैलती है ठीक है तो क्या हो रहा है ओशियन बन रहा है और दूसरे साइब सिकूर रही है तो महादीब बन रहा है ओशियन महादीब ऐसे ऐसे बनते हैं यह भी बात आप बता सकते हो लेकिन फोकस हमारा इस question पर रहेगा बहुत ज़्यादे मैं दर दर नहीं बठ को आणने तो आप लोग भठ क अब यह तो हो गया समुद्री नितल प्रसरण इसके प्रूव क्या होंगे तो प्रमाण की बात करते हैं कैसे प्रमाण होगा कैसे प्रूव होगा की यह सकते चीज हो रहा है तो बहुत सारी चीजह है देखी गई समुद्र में अगर मैं आपको यहां पर बताऊ- हुए तो थोड़ा प्पारं लिजेगा रहा है तो थोड़ा अच्छा कर लीजेगा ूर्धिया न की शिर्फ यह हुआ कर लिजए कि 10 अंब एक बैंक, हेलो, हेलो, हाँ, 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 सर बताए, जी सर, जी सर, कली हुआ था, जी, जी, मैं को रही बोलना हूँ, मैं असल में lecture record कर रहा था, इस बज़े से मैंने call नहीं उठाई, अभी करी रहा हूँ, सर, ओके, तो confirmation सर कुछ और बताना है, ओके, थेंक यू सर, sorry for disruption, वो बहुत जरूरी कॉल थी, लेकिन हो गया, नया offline center खुल रहा है, तो कुछ process चलता रहता है, ना बढ़ियां कि हमने mobile भी देख लिया बीचवा में, तो कांड हो जाता, वापे, sorry for disruption, तीस सेकंड का, यहाँ पर देखते हैं हम लोग, यह देखो, यह है हमारा समुद्री नितल, यह हमारा समुद्री नितल, इसको मैं यह बनाता हूँ, यह, यह diagram आपको exam में बनाना है, exam में diagram जितना छोटा बना पाईए, उतना बढ़ियां रहेगा, लेकिन चीच चलेगा, अब ही मैं बताउगा, कितना देशियों में होना जै, वो सब भी discussion करेंगे, यह इधर फैल रहा है, यह इधर फैल रहा है, यहाँ से नवीन मैगमा आ रहा है, बबनाना है, तो प्रूव कैसे पता चलेगा, प्रूव कैसे है कि यह यह फैल रहा है, आपको ब पहुत पुराना मैगमा, जो पहले यहां पर रहा होगा, simple सी बात है समझो, मालो अभी का condition देख, मालो आज की बात करू, तो आज यहां से एक मैगमा निकला, लावा यहां पर गिरा, ठीक है, लावा गिरा, अब यह चीज़ आगे बढ़ती गई, बढ़ती गई, शिफ्ट हो होगी, जो रॉक का जो एज होगा, वो अभी नवीन रॉक्स होंगी, न्यू रॉक्स होंगी, ठीक है, और यहां की रॉक्स सबसे ओल्ड होंगी, और ऐसा मिलता है, लोगों ने समुद्र के अंदर देखा तो करें, दम सही बात है, जो मीड ओशियानिक रीज है, वहां की ज में गया, दूसरा प्रूव, भाई देखो, क्या बता है था, मैगमा है अंदर से, ये बात कल डिसकेशन कर देख, लेकिन इस कोस्चन के लिए प्रपर डिसकेशन होता, तो पहला प्रूव, आयू, पहला अंसर लिखेंगे, आयू में अंतर, पहला पॉइंट यह हो जाएग पूरा चुम्बकत, पलेयो, मैगनेटिसम, दूसरा पॉइंट डालेंगे, तो दो पॉइंट यह होगे, पूरा चुम्बकत क्या है, यहाँ पर जो लावा गिरा, इस पूरे रिजन में, अभी प्रिथवी का कुछ, पोलर एलियनेशन है, जैसे अभी देखो, अभी ऐसे सम पूरा चुम्बक है, और अभी हमने देखा है कि नॉर्थ पोल बहुत तेजी से, जो नॉर्थ मैगनेटिक पोल है, वो बहुत तेजी से, साइबेरिया की ओर शिफ्ट हो रहा है, बहुत तेजी सिफ्ट हो रहा है, तो मालो अभी कोई शक्तान पैदा हुई, तो उसके नॉर्थ पूल यहाँ पे आ गया, यहाँ पे आ गया, तब और साउथ पूल यहाँ पे आ गया मालो, तब जो एलिनेशन होगा, वो एलिनेशन ऐसा होगा, ऐसा होगा, तो ऐसा देखा है कि सही बात है, यह भी शिफ्ट हो रहा है, यह भी पोल्स की शिफ्टिंग का भी प् जो जा रहे थें अब तीसरी बात तलचट तलचट फीक है तलचट को क्या English में बोलते है punk sediments sediments तलचट को बोलते है sediments भाई यहां पर नया नया चीज बन रहा है अब घर में सुनो दो घर है एटो घर भूतिया बंगला एटो घर नया घर बुतिया बंगला कभी खुला नहीं था मौथ दीन से तो वाँ पर काई जम जाएगी छटोग तो नहीं बात्रोम तो उन्में काई जम जाएगी धूल की प्लेयर जम जाएगी कि नहीं तो जितना पुरान चीज़ उतना मोठी धूल जम जाएगी और कोई एक वेक्ति ही है जो आज ही तेयारी श्टाट किया धुरूबे ज्वान किया वो जाएगा लश्मी कांसर रेंदे तो दम नया महके का पन ना खुल किया हाँ क्या महकरा है ठीक है वो चीज क्या होगी इस पर कोई धूलदा करने होगी यही चीज वहाँ भी दिखती है जो पूरानी दूर है जितना दूर जाओगे तो तलशट यानि सेडिमेंट्स वढ़ते जाएंगे मतलब कि यहाँ पर भाई काफी समय से माली कठ्था हो रहा था लेकिन यहाँ पर सेडिमेंट्स नहीं है इसका माली कठ्था नहीं हो रहा था ठीक है तो यह प्रमाड होते ह इस बात के पक्ष के, ठीक है, ये बात हो गई, ये बात हो गई, अब इसके बात एक और क्या है, एक और क्या है, ये, दो पॉइंट और है, जाला मुखी गत्वीधी, भईया, मैगमा निकल रहा है, अंदर से, यानि यहाँ पर, क्या है, टेक्टोनिकली एक्टिव रॉक्त है क्योंकि मैगमा बाहर आ रहा है मतलब जाला मुख्य गतिविधियां हो रही है तो ये भी देखा गया कि हाँ भाई वहाँ पे जाला मुख्य गतिविधियां भी हो रही है तो ये भी देखा गया वोलकानिक एक्टिविटी भी चल रही है और कह देखा और देखा कि शैलो भु वहिपम्प सिस्मि में सीटी वुकम्पियता यहां पर है और वह फैलने का प्रमाण में कि विकम्पियता है ठीक है पिशल ने का प्रमाण है इसके जड़ामगा पॉइंट और है वह आप देख सकते हैं जो ज्वाला मुख्यता है उसी में चाहिए तो आप एड़ कर सेंथे या कुछ भी कर सेंथे जो रीज है जो रीज है यानि कटक रीज जो मीड ओशियानिक रीज है वो कहती है वो ऐसे घाटी नुमा है ऐसे घाटी नुमा और वो इस तरह से घाटी नुमा बनती इस तरह से घ खोड़ दो, आप ऐसे जिना मिड ओशियानिक रिज की आकरती तनाव कारक बलका सूचक है, जो उसकी आकरती है, उसमें यह सिद्ध होता है, कि उसमें तनाव लग रहा है, दोनों साइट से टेंशन वाला फोर्स लग रहा है, तो ये भी आप एक पॉइंट आड़ सकते हो, त कैसे यह अदस्तल विस्तार होता है, तो यहाँ पर सब्डक्शन जोन में जाता है, तो यहाँ पर यह विनासकारी सीमा है, यानि कन्वर्जेंट बाउंडरी है विनासकारी सीमा है, और यहाँ पर निर्मार कारी सीमा है, जहाँ पर निर्मार कारी सीमा है, यह बात को आपको वापिस ठीक है इसकी द्याक्या करने ये प्रक्रिया की तो क्या-क्या points आपके answer में होने चाहिए तो मैंने पहले overall समझा दिया आपको अब क्या-क्या points तो एक बार ना अपने अपने group में discussion group में जहां भी आप लोग जॉइंड है एक बार बता लिए क्या ऐसे पढ़ाई करते थे आप कभी कि पहले समझा पहले theory कभी समझी फिर तुरंत एक questions के पहले theory sort में समझी फिर एक questions के मादब से तुरंत उसको solve कर लिया फिर ये भी देख लिया कि इस question में क्या-क्या important point भी लिखने ये भी किसी ने बता दिया ये तीन step पर कभी नहीं करते होगे और मैं एक चीज़ बता रहा हूँ एक चीज़ जो मैं जो accept करता हूँ इस बात को कि beginner को थोड़ा heart लगेगा इस starting में beginner को heart लगेगा क्यों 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 उनको पता नहीं था कि UPSC है उनको ये बात पर पता ही नहीं अभी तक UPSC में question ऐसे ही आते हैं UPSC के लिए requirement यह है लेकिन जो लोग दो तीन साल मेंस देने के बाद और मेंस में धखके खाखके अब ये लेक्चर देखेंगे ना उनको लगेगा भाई प्रभू पहले क्यों नहीं मिल गए और ये है क्योंकि से लेबस भी खतम कराना है कुछ इससे बहुत असान होते हैं कुछ इससे बहुत टफ होते हैं जब आगे चलोगे जैसे से आगे बढ़ेंगे जब भुकम पीएता आएगा जब जोड़ा मुखिएता आएगा जब अधर चीज़ आएंगी resource को जोड़ेंगे जब बस यही बात हो जाती है ठीक है तो अब इज़त को देखते हैं लोग कहरा है सी फ्लोर इस प्रेडिंग एक भूव एग्यानिक प्रक्टरिया मतलब जियो ग्राफिकल प्रोसेस है जो मद्द महासागरी कटकों के साथ साथ घटित होती है जैसे कि आप सारी प्रेट सी माएं उसी तरह से क्या होता है सागरी अदाइश्टल विस्तार में भी नवीन महासागरी परपठी का निर्मान होता है ठीक है यह बात है सागरी अदाइस्टल का विस्तार अगला पॉ Punkte बता रहा है एक विवर्तनिक गतिवीदी है एक टेक्टॉनिक एक्टिविटी है देखो लिखा होगा इंग्लिश वाले भी लिखा है इंग्लिश वाले इंग्लिश वाला बगल में open कर सकते हैं पीडिया की ये भी कर सकते हैं ठीक है is the tectonic activity that occurs as a result of mental conviction ठीक है तो क्या लगा रहा है ये बात क्या रहा है ना conviction ये बता था जो mental समवहन के परिणाम सवरूप गटित होती है जिसमें प्रित्वी के mental की मंद मंथन गती सम्मीलित है ये समने लिखना है अभी बताऊंगा क्या लिखना बस एक बार समझ लो लगे कि हांसर आपने सारी बाते बता दी थी बस अब आँसर बता दीजे तब मैं आँसर बताऊंगा तमवनी धराएं उश्मा को निचले mental और क्रोड से इस्थल मंदल की और ले जाती है तो मने बताए था conventional current नीचे से heat ले जा रही है और heat बाए उपर जाके धक्का मारेगा तो फैलेगा ये प्रपर डागराम बनाए था ने देखो ये डागराम था ये प मिड ओश्यानिक रिज यहां पर बनेगा मौर मौर बनेगा यहां पर ठीक है तो समवनी धराओं से निर्मुक्त होने अली उश्मा प्लास्टिक और कम सखन बना देती है तो नीचे उश्मा है ना देखो ये ये heat है यहां से समवनी धराओं आ रही है लड़ती गए लड़त अब गाल करके पतला करती है इंदम पतला जहां पर लड़ते गई लड़ते गए लड़तिगे पतला कर दी वहीं से यह boundary अलग हो जाती है यह भी यह쳤रे नीचे से समवनी धराओं पर यहीं काम करती है ठीक है कम सखन पधार उपर उठते हैं जो प्राय परवतों या उच सागरी अधस तल छित्र का निर्माण करते हैं तो जो लेस डेंस मटेरियल है वो उपर उठते हैं और धक्का मारते जाते हैं और किसका निर्माण करते हैं मिड ओशियानिक रिज का निर्माण करते हैं ये दिमाग में रखेगा ठीक है अब कह रहा है यहाँ पर आगे कह रहा है जो जाला मुकी उद्भेदन हो रहा है जो लागातार जो वल्कैनिक एक्टिविटी हो रही है क्रस्ट में उससे यह तूटता है और मैगमा क्या हो रहा ह इगनियस रोक का निर्माण करता है आगनियस चटान का निर्माण करता है तो नीचे से तूटा तो मैगमा उपर गया तो क्या कर रहा है इगनियस रोक का निर्माण कर रहा है ठीक है और यही रोक क्या करता है महादीपी अधस्थल का विस्थार करता है यही चटान क्या कर प्रित्वी के लिए नए मैंने का था निर्माण कारी सीमा है नई नवीन चट्टा ने निव रॉक्स बनाती है मापर और मासागरी स्थलका इस्थार करती है इस पूरे एक्टिविटी में आप चाली कोगे बहुत शॉट में पहली बात तो डाइगराम बनाओगे कौन सा यहां से अथे बनाना यहां पर लिख देना महाधीब महाधीब यहांनी कौन्टिनेंट यह लिख देना ओशियन फ्लॉर में इस यह दिखा देना समुद्र उपर पानी बना जो थोड़ा इस पानी ओट यहां दिखा देना मैगमा मेगमा क्या क्या जरूरी डाइगरामिक समझना ये जरूरी है ये एरो गती गती की दिशा ठीक है गती की दिशा मेगमा गती की दिशा और यहाँ पर हो गया यहाँ पर लिख देना नवीन चटानों का निर्माण नियू रॉक्स फॉर्मिशन नवीन चट्टानों का निर्वाण और यहाँ पर दिखा देना शब्दक्षन छित मतलब विद्वन्स कारी सिमाए और यहाँ पर दिखा देना चट्टानों का समापन तो यह होगा named diagram और exam में कभी वी diagram में naming बहुत जरूरी होती है यह बना देना काफी नहीं होता है उसकी naming बहुत ज़्यादे exam में जरूरी होती है आपको named diagram बनाना है बता कि यह diagram में यह चीज़ें है तो नवीन चट्टान यह वो यह यह चीज़ें आपके diagram में दिखेंगी तो पहला line क्या लिखोगी यह सागरी अधस्तल विस्तार यहाँ पर एक विवर्तनी गतिवीदी है सीधा यह एक टॉनिक प्रोसेस है जो mental समवन के परणाम सरूप गठीत होती है सीधा है mental समवन के परणाम सरूप यह गठीत होती है यहाँ पर सीधा बात बताना क्या बताओंगे यहां पर, है ना, सुझे बताओंगे, मेंटल की सम्वनी धानाओं से निर्मुक्तोनेली उश्मा, मासागरी परपठी को अधिक सुगर्ट, याणी प्लास्टिक बना देता है, हाड बना देता है, एलास्टिक नहीं, प्लास्टिक बनाता है, क्योंकि नीचे से लगते जारा सॉमवनी जो हीट है नहों हीट किया तो लेस डेनसीट्टी कम करते जा रहे तो यहां संवनी धाना Figur दे पेली और कम सखन बना देती है ये बात बताई गा से इससे क्या बताएंगे अब फिर बताएंगे विवर्तनी गतिवधी है जो मद महासागरी कटकों के साथ साथ घटी हो ती है ये बात भी लिखना है उधारण मद अट्लांटिक कटक मद अट्लांटिक कटक ये add कर देना, मद अट्लांटिक कटक, तब एक जानतर समझे हैं, हाँ इसको समझ है, पढ़ते इसको लगए है, हाँ इसको समझदारी है, तो उधारान मद अट्लांटिक कटक, अब बताओ अगला point, क्या बताओगे, mental someone के परणाम सरूप, mental someone के परणाम सरूप, ठीक है, निर महासागरी परपटी को अत्यदिक सुघट और कम सघंद बना देती है, जिस्ते, जिस्ते क्या होता है, जिस्ते नया लावा दरानों के माध्रम से निकल कर, सीदे लिखेगा, जिस्ते नया लावा दरानों से निकल कर, इस statement को अटा दीजे न, दरानों से निकल कर, महासागर परपटी को दोनों और धकेल देता है ठीक है जिससे नवीन भाग का निर्माण होता है और महासागरी अदस्तल का विस्तार होता है यह सब समझने वाली बात है इक्जामनर को यह सब नहीं चाहिए उसको यह सब लिखने की ज़िए उसको टू दा पॉइंट बात लिखना है पहली बात एक्जामपल से औरियेंटेशन से डाइरेक्ट तो मैंने क्या किया समझे अब वापीस एक बार बताता हूँ तो कई बार बता रहा हूँ नोट भी करते जाएए कुछ-कुछ है ना लेकिन नोट करिए केवल डाग्राम यहां पर अगर मुझे यह ची लिखने जाएगी न मैं केवल डाग्राम बनाऊगा दो डाग्राम एक समझने के लिए मैं समवनी धाराओं वाला डाग्राम बना दूंगा यह क पता चल दे ठीक है पहला डाग्राम बनाऊगा दूसरी बात इस चीज को यह वाला डाग्राम बनाऊगा था कि यह ऐसे प्लेट मुमेंट कर रहा और यहां पर मैगमा निकल रहा है और सागरी अधस्तल का विस्तार वह वाला जो डाग्राम बनाऊगा ठीक है और उश्मा मासागरी परपटी को सुघट और कमसगन बना देती है जिसके मादम से नया लावा दरारों से निर्मुक्त हो कर यानि जो छेद है जो होल से उससे बाहर आकर क्या करता है मासागरी परपटी को दोनों तरफ ढखेल देता है जिससे मासागरी अधस्तल का विस्तार ह तो ये बात मैं इस तरह से बताऊंगा अब बताऊंगा प्रमाढ इसका समर्थन करने वाले प्रमाढ तो सीधे अब यह इतना लंबा चड़न नहीं लिखना है कि आप लोग ऐसे लिखते हो इसका समर्थन आले प्रमाढ़ में लिखना है नहीं सीधे एडिंग डलो प्रमाढ स सीधा बस खतम शब्द बचाने हैं और फमजदारी भी दिखानी है फमज में भी आना चाहिए और शब्द भी बचाने चाहिए ये क्याम करेंगे तो पहला हेडिंग आ लोगे जलामुकी गत्वी थी जलामुकी गत्वी थी सभी मद्मासागरी को कटकों के साथ जलामुकी लिख दो, मद अट्लांटी कड़ा, कोई दिकर नहीं है, पच्की का यारी बाई, ठीक है, तो पहला पॉइंट बताओगे, जाला मुखी गत्विदी, इसमें के लिखोगे, तभी मद मास आगी इन कटकों के साथ, जाला मुखी उद्गार देखे जाते हैं, उदारन देश, ब इसलिए नोट करके लाने का यह फैदा होता है, ठीक है, इसलिए यह बनवाया, इतना मेनद से, जो वारे प्रोफेसर साब है, बहुत ज़्यादे इस कंटेंड को टाइपिंग और एडिटिंग करने बहुत मेहनद किया है, उन्होंने, पता नहीं क्यों, एपल वाले खराफ समय रजगल देने लगे, पैडिक करते हैं, यह समझे, जैसे यह है, यह मीड ओश्यानिक रेज है, अब कह रहा है, यह चीज़ अलग-अलग जा रही है, तो लावा जो निकल दा है, वो दोनों साइड गिर रहा है, कसम तो नहीं कहां कि हम लेफ्ट गिरेंगे, चाह गिर रहा है, दोनों साइड इधर भी, इधर भी, इधर भी, इधर रास्ता मिल गाए, उधर गिरा, तो जो यहां पे चटानों का जो quality है, जो उसकी वहां पे quality है, वही properties, चटानों की जो properties हैं, वो यहां मिलेगी, तो जो rock properties आपको mid oceanic ridge के left side मिलेगा, वही rock properties आपको mid oceanic ridge के राइट साइड भी मिलेगा ठीक है तो ये बात का समदूरस चट्टानों के समान गुण तो धाएं और भाएं मद्द अट्लांटिक कटक या मद्द समुद्री कटक के दोनों साइड में चट्टानों के गुण यानि प्रपर्टीज क्या होती है समान होती है तो वो बात दूस कि गुणों में समाना वर्याल के तो क्या लिफों संफ तानों के समान गुण यहाँ पर लिछके रसायिक संरासैंड निर्मान कासमें और चुम्ब की गुणों में समानता बस यही आपका अंसर होगा केवल यही आपका अंसर होगा तीसरा महस्तागरी परपटी की कम आयू यंगर एजॉप ओशियानिक क्रश्ट बस खतम मन करते फैक्ट बताओ नहीं तो छोड़ दो कोई मतलब नहीं है कह रहा है या तो आप यहीं बता सकते हो मन करते त तो यंग होगी न तो भई बात यहां पर पताया कहरा महसागरी परपटी की चट्टाने जो ओशियानिक क्रश्ट होती हैं 200 मिलियन येर से पुरानी नहीं है जबकि महादीपी चट्टाने 32 मिलियन वर्षों से बेदिक पुरानी इसका मतलब है उधर जाके क्या हो रहा है व महासागरी परपटी कम आयू एक पॉइंट लिसकते है महसागर क्रश्ट महसागरी क्रश्ट लेस देन 200 मिलियन वर्ष मादीपी क्रश्ट लेस देन 32 मिलियन वर्ष ये बात आब बता सकते हैं तीक है इ karş2019 ये बात इदम इस तरह से आप इसको रिप्रेजेंट कर सकते है ले जो ओशियानिक जो फ्लोर है ठीक है जो ओशियानिक फ्लोर है वहाँ पर जो तलचट की मोटा यह वो क्या है कम है अप्रत्यासी तुरुप से कम है जब की जब की आप देखोगे क्या लिखा है यदी महासागरी अधरस्थल मादीव जितना पूरा नहोता तो तलचट का एक पूरी लेयर होती है पूरा एक समझ रहा है अगर वह बहुत ज़्यादे पूरा नहोता है एक लेयर बाई लेयर लेयर बाई लेयर होता और तलचट यह देखा गया है तलचट यहा यहां पर नमीन क्रश्ट बन रहा है, निव क्रश्ट फर्मिशन हो रहा है, यहां पर तल्छट कम है, लेकिन जहां पर ओल्ड क्रश्ट है, वहां पर तल्छट जाद है, यहां पर इस साइड में तल्छट जाद है, तो यह भी बात हो गई, यह भी पॉइंट बता है था, और स पताई बुकम, shallow earthquake, shallow earthquake क्यों, क्योंकि महासागरी कटक में, महासागरी कटक जच वहां से लावा निकला, तो बहुत कम गहराई के, shallow earthquake वहां पर आते हैं, तो ये पांच है प्रमाण आप इस बात को बताएंगे, ठीक है इस बात को बताएंगे, और conclusion क्या लिखेंगे, plate tectonic से ज पर परिखलब ना की गई, सिंप़सी बात है, ठीक है, तो यना, न, तो यह हो गया, 선생님 technology star की परिखलब ना की गई, तो to the point आपको answer दिना है, तो to the point चीज़ें use करनी है, ठीक है, तो to the point चीज़ें use करके आप बता सकते हो, महासागरी अधरष्थ्ष्थल ये खताब हो यह आप लोग साथ मैं share कर दूँगा ठीक है यह आप लोग मैं share कर दूँगा इसको चींता नहीं करना है कोशन क्या है यह पड़ो कोशन आज का मारा सगेंड कोशन है जो 250 शब्द आपको लिखना है यह आपकर क्लियर बाद है 250 शब्द में इसको लिखे तो किया है, महासागरी अधास्तल के मानचित्रण पर अधारित उत्तरवर्ती प्रवाह सिध्धान्त ने महासागरों और माधीपमों के वित्रण के अध्यन को नए आयाम प्रदान किये हैं, सविस्तार वरणन कीजिए, ठीक है, तो यह करा है, करा है, पोस्ट ड्रिफ्ट शो आई, ड्रिफ्ट शोरी के बाद बहुत सारी त्योरी आई, जिसमें प्लेट विवर्तनिक, महासागरी विस्थापन यह सब आया, ठीक है, तो कहरा है, यह जो है, किस पर अधारी थी, महासागरी अधास्तल, यहनि ओशियानिक फ्लोर, ठीक है, महासागरी अधास्तल के पोस्ट ड्रिफ्ट थीओरी, ठीक है, कहा रहा है, इसने नए आयाम प्रदान किये है, महासागरों और महास्तीपों के वित्रण के अधान पे, तो कहां-कहां पे डिस्टिब्यूशन है, ठीक है, डिस्टिब्यूशन है, ओशियन और कंटिनेंट का, कौन है यार बोट दू हेलो, जो, हाँ कौन, कौन आपको बुलनाँ, क्या उजू, सर आपको महाँ पर और नमबर दिया होगा, आप उस नमबर पर क्लियूशन है, ये किबल पेमेंट नमबर है सर, ठीक है, आपको महाँ पर only door, मैं क्लास record कर रहُ हूँ अभी, देखे और तो सर आप एक बार वहाटट्साप मैसेज़ कर दीजे पर शांद मत मयई वक्षाइब मैसेज कर देंगे तो रिपलाई आ जाएगा छाईगा आ जाएगा आ जिन्ता मुझे हिए reply आपको आ जाएगी जरूर आ जाएगी ठीक है ओके जाएंज अब यार यह लोग इतना disturbing है लोको मैं आफ ही कर देता हूँ तिमाग खराब होता है फिर यह जादे बेटर है phone on coming मतलब एक लगतार पर phone पर phone पर phone कोई बने गोरोति पाठी सर कूल हो जाएगे लाइव होने का यह फायदा होता लाइव होता तुमाग गुस्सा उतार लेता हूँ अब लाइव नहीं तो गुस्सा उतार नहीं पाता है खर तो अब यह पोस्ट डिप्ट थोरी बेज़ड अन ओशियन फ्लोर मैपिंग प्रोवाइड़ निव डाइमेंशन्स टु दे इस्टडी अफ डिस्टिबूशन अफ द ओशियन अन कंटिनेंट्स इलैबोरेट कहा रहा है इसी बात को स्थव स्तार वर्णन कीजिए यह मत बताई कि पच में तरक भी पच में तरक भी सब कुछ नहीं चाहिए इसी बात को explain कीजिए कि कैसे post drift theories जो आई जो किस पर आदारी थी जो आदारी थी ocean floor mapping पर जो आदारी थी तो post drift theory कि इस बात पर आदारी थी ocean floor mapping पर तो लोग गए समुद्र में डुबकी लगाए और map की carrier यहां तो ऐसा है यहां तो ऐसा है अंदर अंदर जा कि समुद्र के गहराईयों में देखा ठीक है अथा गहराईयों में समुद्र की देखा है ना और फिर देखे कि क्या-क्या research हो सकती है वहाँ पर research किया तो बहुत dictionary करने फिर अब इस बातको आपको बथा नहीं तो आपको क्या करना यहां पर यहां पर अब कैसे इसका अशलों कैसे श्च्रिक्चिरिंग करना याई प्रश्न बढ़तिया हमेने तो यांसर एंपर तो शॉर्ट में आप क्या कर सकते हैं? प्रवाह सिध्धान्थ को बता सकते हैं कि वेगनर ने महादीपी प्रवाह सिध्धान्थ में माना था कि पोलर फ्लिंग बल, अब शॉर्ट में अपनी बात को लिखे, धुरूवी उत्पलमन बल, पोलर फ्लिंग फोर्स और कौनसा प्लिट वीवरत निक सिध्धान्थ, और सिधा बताईएं कम नवीन आयांप्रदान कीये हैं सीधे ये करके इंट्रोडीक्शनलिक लिए अब में बदाएं, एक एक सिध्धान बताईएं और क्या-क्या आयां उस्ने दिए, तो पहला सिध्धान बता दो, प्लिट रहा है बलकि क्या और रहा है इस थल मंदल दूर्पर थला मंदल पर तेल बस प्लेट से ट्रानी सिधान के क्या-क्या स्टी मात्र मासागर बने ठीक है जो अब है जो थरकब प्लेट और था सिधान इजो फिलिपिन प्लेट् है ये काम आपका कर सकते हों नहें नए डायमेंशन दिएं किसको महाधी प्रमांद सागम को समझधारी को यह we площ spreading थो इससे प्गूण से व्हें हैशन फिर लिख दोगे के कंक्लूजन कोई एक दो छोटी बड़ी थियोरी और पता आई जिसे पोलर वांडरिंग थियोरी भी है उसके बाद आई एक दो थियोरी और आई कि धुरू भी गति शील्टा कर रहा है उन थियोरी की विविमन करें कोट कर सकते हो तो आपका आंसर समझ में आया यह आंसर आ स्थापन सिधान को अलफ्रेड वेगनर द्वारा प्रतिबादी दिया था इंट्रोडेक्शन में बता दिया कि अलफ्रेड वेगनर ने इसको इस्थापित किया था ठीक है एक चीज समझना है कोश्चन एक बार वापिस समझेगा ठीक है वापिस समझेगे नए आयाम इसने बताई है तो यह बात दिमाग में खोल के रहना है कहा रहा है निव डाइमेशन तो जब हम पॉइंट लिगेंगे न कि महादीपी मतलब विवर्तनिक सी धांत ने क्या डामेशन दिये तो हम उन बातों पर चर्चा करेंगे जो वेगनर को नहीं पता थी तो वही बात मैं एन करोंडने बताई तो परवत कैसे बने डाईवर neighbour कनवर्जेंट बाउंटरीबर मसागर कैसे बने डाइव बांदरीपर ठीक है सियाल सीमा पर नहीं तरह रहा है इस थाल मंदस्पाव तरु असंफीर्र तरी लिट एस सफियर तरुर्स योंच तर्ट यह थे निने पता त तो जो अलफेट वेगनर का सिधानता उसने पहले अब यहाँ पर हम लोग इस कहानी को पढ़ लेते हैं बस समझा दिया है मैंने और अब आप लिख लोगे बहुत शांदार तरीके से यह लिखिये भी यह आंसर लिख के एक बार भेजिए तो मैं देखूंगा एक दो लोग की कॉपी बस देखूंगा सब की नहीं सब लोग मत बेजना एक दो लोग जो इस्टार्टिंग में लिखके डिस्क्रिशन ग्रूप पर डाल देंगे वीडियो सुनते ही उनकी कॉपी देखूंगा और फिर नेस्ट लास में इस्टार्टिंग का 10 इनट मैंज़ाद पर चर्च की बनी ठीक है तो इसने ऐसे प्रूब किया लेकिन लेकिन क्या हुआ ये हर चीज नहीं बता पाया इसने हर चीज नहीं बता पाया तो कई सिध्धानता है Son को सिध्धानता है तो यहां पे कुछ common common सिध्धानत दिया है कुछ सिध्धानता दिया है जो पोष्ट डिफ्ट थ्योरी यह जो समवहनधारा सिध्धान आर्थार हुम्स अब इतना नाम नाम मझा नहीं लिखना है HGS के बच्चे से इतनी उम्मीद नहीं की जा सकती कि वो इतनी डिटेल में जाएगा, जा सकते हो, ये लिख सकते हो, सम्महन धारा सिधान, कन्वेशनल करेंट थोरी, तो विगनरवा जो कहा रहा था, विगनरवा कहा रहा था कि महाधीप जो है, धुरुवी उत्लावन बल से बह रहे हैं, सम्महन धारा सिधान, तो इसने क्या चर्चा की थी? सम्महन धारा सिधान ने सम्महन धाराओं के संचालन की संभावना पर चर्चा की थी, कि अंदर से कन्वेशनल करेंट उटती है, फिर दूसरा, पूरा चुम्बकत रिसर्च हुआ, पलेव मैनेटिर्म रिस किया प्रिथवी का जो magnetic magnetic छेत्र है magnetic reason of earth है ठीक है उसका अध्यन किया उसने बता है कि पोल भी क्या था wandering कर रहा है ध्रू भी क्या है इधर से उदर इधर से उदर घूम रहे है ध्रू भी घूम रहे है वो कैसे पदा चला चटानों का ध्यन किया कहीं पर dimension चटानों तोब के जंद जो जो मैशने टेक पार्टिकल है उनका अलाईनमेंट यानि उनकी सब्रेखण अलाईनमेंट सब्सक्रण उनका वाइन और च दूसरी दिशा है कऊ round 5 मतलब सक JASON क lleva होंगे ठीक है अब फोल शिफ्ट होने का मतलब है कि पृत्वी के अंदर ये अंदर उन चीजों का सवंचलन चल रहा है ठीक है तो चाहे पृत्वी के अंदर जो इस थाल वो शिफ्ट हो रहे हैं तो दोनों बात प्रेम है ठीक है फिर क्या हुआ इसने सी फ्लोर छिवरे हो दो साथ आतों क्यी दो चाहिए, तो या आपस समझ बोला आपको आंसर में समझ बात को स्थ्लोरिक आई ऑभी बता रहा था या मैंने आपको प्ले 운동 को जई उढ़ा है, समवहन दhrad rock पे चाहिए, तो से कहले हम परोदने का तो याज प्राइडिंग आध्यान किया था तो मैंने पता देखो पलेयोगी की जुटाई थी कि हां इंट्रोड़क्शन के बाद आप यह बता सकते हो कि पर ठिफ्ट ध्योरी इस कौन सारी चीजों को explain नहीं कर पा रहे थे उधारण एक दो आपने बता दिया शॉट में आपने एक दो बता दिया फिर एक आप शॉट में डाल सकते हो पोस्ट ड्रिफ्ट थियोरी PDT उत्तरवर्ती प्रवासिधन उत्तरवर्ती प्रवासिधन था फेडिंग डाल सकते हो और क्या जा सिधा ये वे प्रमाण इस्तापित किये जो वेगनर की समय नहीं थे तो इन्होंने एक साथ बता दिया है इन्होंने दोनों प्रमाणों को एक साथ बता दिया है लेगे मैंने कहा मैंने का भाईया बेटर है कि आप हेडिंग्स डाल दो प्लेंट टेट्रonik थिओरी में पढ़ा था किसमें पढ़ा था कि हैरी हैस वाले में वही बात या पर बता रही देखो जैसे कटक से दूर जाते हैं सेडिमेंट की मोटाई बढ़ती जाती है ये भी हो गया था ये भी बात मैंने बता दी थी ठीक है ये भी बात बता दी थी मद्य महसागरी कटक हर इस में भी परिवर्टन ये भी पॉईंट्स बता दिया था देगो वह इन्हों ने भी वह किया है आंसर में भी वह चीज़ है बस हमने क्या किया to the point is बाक्तों किया ठीक है यह हो गया अब इसके बाद आया plate विवर्तिनिक सिध्धान फिर दूसरा आप सी धेडिंग डालो plate विवर्तिनिक सिध्धान plate विवर्तिनिक सिध्धान basically saagri अधा इस्तल यानि sea floor spreading का यह क्या है और extra और dimension और व्यापक समस्क्रण है ठीक है और क्या है broad आप कैसे हो version है ठीक है और broad version है तो इसने बताया saagri स्थल का विकास हो रहा है यह बात बताया ठीक है नई समुद्री पटपटी का निर्मान और लगतार विनाश हो रहा है यह बात बताई इसने बताया प्रित्वी की सता का शेतफल निश्चित है तो कहीं पर नई बन रही है कहीं पर पुरानी खताम हो रही है तो नई उतना ही बन रही है जितनी पुरानी समाप्त हो रही है तो शता का शेतफल प्रित्वी के क्या है fix होती है तो जितनी नई परपटी का निर्माड होता है उतनी ही पुरानी समाप्त होती है प्रित्वी को साथ प्रमुक और चकुछ फोटी प्लेटों में भाजित किया गया है तो ये बात बताई ये बात आपको ही बताना है और परवतों के निर्माड और समुद्रों के निर्माड पे आप एक पॉइंट लिश सकते हैं, कि परवतों के निर्माड पे इन्हों ने ये बताया, समुद्रों के निर्माड पे इन्हों ने ये बताया, फिर क्या कर सकते हैं, आप निशकर्ष दे सकते हो, कि क्या, प्लेट के बारे में भी समझने में मदद प्रदान की है तो यह आपका constitution भी हो जाएगा ठीक है इस वाले में diagram बनाओगे वही वाला जो फैल रहा था यही वाला diagram बनाओगे ठीक है यह बनाओगे और इस वाले में plates दिखा दोगे ऐसे goal बनाके plates दिखा दोगे इसके बाद जो class होगी वो हमारे पास geomorphology की last classes होगी तो last class होगी उसके आपने oceanography और वो पढ़ेंगे अगर हमारे पास last में समय बसता है तो दो चार question और जो मुझे लगे last में वो मैं discussion करूँगा अभी के लिए आपने को ये मिल जाएंगे ठीक है ये मिल जाएगा और last class जो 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 इसमें के जो और important questions है वो मैं discussion करूँगा तो अभी ऐसा नहीं है कि मैं आज ही खतम है अगली class आज हमने 3-4 question discussion किये ठीक है तो next class में भी हम 3-4 question discussion करेंगे अभी कै कि अभी speed slow है देरे देरे speed हमारी बढ़ती जाएगी ठीक है क्योंकि आप basic आप समझ जाओगे एक बाद अभी मैं समझाने पे बहुत जादे समय दे रहा हूँ ठीक है तो थोड़ा सा मैनत करते रहिए और अब हम लोग basically कल हम लोग 2-3 question करेंगे तो आप मन करें तो पढ़ के आईएगा जैसे ये हिमाले मैं आपको question दिखा दे रहा हूँ कल हम लोग कौन कौन से करने वाले जो रटने वाला है वो सीधे सीधे दे दूँगा रट लेना बता दूँगा कि ये रट लो ठीक है ये जोला मुक्यारा तो वहीं पर हो जाएगा हमारा जोला हम लोग पहले तो ये करेंगे प्रित्वी के आंतरिक सर्थना ये बहुत important है मला most important चीज़े आज हमने ये करी लिया था तो दूसरा question होगा हमारा ठीक है और ये करेंगे हिमालय का भारती जलवायू प्रभाव में पहले बता दे रहा हूँ छोड़ दीजे तीन question कल important और जो हमारे पास रह जाता है हिमालय का भारती जलवायू पर प्रभाव ठीक है प्रित्वी के आंतरिक सर्थना करेंगे और उत्तरी मेतान जो northern plains हैं इनका निर्माड और इनका distribution ये तीन चीज हम लोग कल ये तीन question minimum हम करेंगे और इसके लाव मुझे लगा तो एक दो question मैं बता दूँगा कि ये point इसमियाद रखना है वो कर लिजेगा और ये PDF आपको दे दूँगा इसको अपने पास रखे रीड करते रहिए समझते रहिए फिर हम लोग oceanography पर आएंगे या atmosphere पर आएंगे ठीक है जै हिक जै भारत